नमस्कार सुप्रभाद, स्वागत सबरंग में आप सभी प्यारे प्यारे दर्शकों का एक सुन्दर सुभा के साथ पुनह दिवस की शुरुवात हो रही है और मित्रों इस दिवस की शुरुवात में हम एक सुन्दर सा सुभा के आपके लिए ले करके आते हैं एक उड़ते वे बलून में लिखा हुआ था कि बलून में बाहर क्या दिखाई दे रहा है उसके कारण ये नहीं उड़ रहा लेकिन इसके अंदर क्या है? उसके कारण उड़ रहा है जीवन में हम भी कितने शिखर पर पहुँचते हैं कितने उचाई पर पहुँचते हैं इसमें हमारे अंदर क्या है? वो ज़्यादा महत्व रखता है बनिस्पत बाहरी चीज़ों के और सुवाक्य एक ऐसा ही श्रेष्ट संकल्प होता है जो सचमुच हमें अंदर से बल देता है आए सुनते हैं आज के सुदर सुवाक्य को आप जो करते हैं वो एतना शोर करता है कि आप जो कहते हैं वो मेरे कान तक नहीं पहुचता राल्फ वाल्डो एनुसिंग, साथियों, हम उचे शब कह सकते हैं लेकिन हम हमेशा अपने कर्मों से आंका जाएगा दुनिया से सम्मान पाने के लिए हमें इमानदारी की जरूरत है अगर हमारे शब्द हमारे कारियों से मेल नहीं खाते हैं तो लोग इसे आसानी से पहचान लेंगे इसलिए कहा जाता है कि कर्म शब्दों से बहतर बोलते हैं जब हम आत्मचेतना का अभ्यास करते हैं तो हम जो सोचते हैं उसे बोलने और जो हम बोलते हैं उसे करने के लिए परियाप्शक्ति प्राप कर सकते हैं मुख्य मिठास संबंधों को मधूर बना देती है मिठा बना देती है लेकिन शरीर की मिठास जीवन को उदास बना देती है मुख्य मिठास बहुत जरूरी है ताकि संबंधों में मधुर्ता बनी रहे लेकिन जब शरीर में मिठास बढ़ जाती है तो वो बहुत सारी तकलीफों को जन्म देती है जी है अपने सही समझा मैं डायबिटीज की बात कर रहा हूँ लेकिन यदि डायबिटीज हो भी गई है हम कैसी इसे नियंत्रित कर सकते हैं आपकी सेहत आपके हाथ में आज इसी के सुन्दर टिप्स लेकर आए हैं आए देखते हैं ओम शांती गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स डायबिटीज बहुत ही कौमन नाम है जिसे हम शुगर की बिमारी भी कह देते हैं आपने बार-बार सुना होगा अपने घर में कोई ना कोई आपका डायबिटीज का पेशिंट होगा लगभग 10% लोगों को आज डायबिटीज है भारत में बहुत जल्दी ही डायबिटीज की कैपिटल बनने जा रहा है और यह बहुत सारी बिमारियों को जनम देता है हाट की मारी इसमें से मुख्य है और डायबिटीज का मुख्य कारण हमारे माता-पिता से हम जो जीन्स मिलते हैं अगर आपके फादर और मदर को डायबिटीज है तो आपको बहुत अधिक चांस है आपको डायबिटीज होने का दोस्तो जीन तो हमें माता-पिता से मिलते हैं जीन तो बीज की तरह से होते हैं कि तो जीन को धर्ती चाहिए अगर आपके मन में कड़वाट रहती है मिटरनेस रहती है सम्मंदों की कड़वाट मन में है तो आपका मन वो धर्ती बन जाता है जिसमें डायबिटीज का जीन पनता है दोस्तो अगर आप डायबिटीज आपको ना हो तो आइक तो आप अपने मंदर मिठास पैदा करें, सम्मंदों मिठास पैदा करें, जहां तक हो सके, आप मिठा ना खाएं, अगर माता पिता को डायबिटीस है, चीनी गुड़ शक्कर ना खाएं, आलू कम से कम खाएं, चावल वाइड राइस ना खाके, आप ब्राउन आप यूज़ करें, जैसे विज़ेवल फाइबर फलो के रूप में और इंसॉलिबल फाइबर वेजटेबल सलाद के रूप में और अंकुरित मूंग मेथी और दल्या के रूप में यूज़ करें, और आपको डायबिटीस का शूगर का लेवल के होना चाहिए, नॉर्मली का शूगर कंट्रोल आपको छे से नीचे होना चाहिए, अगर आपको डायबिटीस हो गई है, और आप दवाईयां ले रहे हैं, तो उसमें मुख्य रोल डायट का है, भोजन आप प्रावपर दंग से समय पर खाएंगे, चबा-चबा के खाएंगे, जो आपको डायट चार से पहले 110 के नीचे चाहिए, और खाने के बाद 140-160 की बीच में चाहिए, तीम निने का शूगर कंट्रोल साथ से नीचे, 7% से चाहिए, इससे कि आपको भविश्य में आपके हार्ट, किड्नी, आँखें, और बेन के नसें, और आपकी नवस, पेरिफर निरो पैती नहीं हो लेकिन तन की मिठास नियंत्रित रहे इने शुपकामनाओं के साथ, आईए आगे बढ़ते हैं अपने अगली सेग्मेंट की ओर जहां आप जानते हैं, प्रोफेसर राजीव शर्मा हमारे लिए बहुत छोटी-छोटी लेकिन काम की बात लेकर आते हैं, जो गुद-गुद सबी देखने सुनने वालों को प्रोफेसर राजीव शर्मा का साधर नमस्कार, भरतरी ने एक बड़ी प्यारी किताब लिखी है वैराग्य शतक, वैराग्य शतक में भरतरी लिखते हैं, भोगे न भुखता वयमेव भुखता, कालो न याती वयमेव याता, तपो न तप्त हम वयमेव तप्ता, त्रिष्णा न जीरणा, वयमेव जीरणा, यानी भोगों को हम नहीं भुखते, भोग ही हमें भुखते, जैसे पहले हम शराब को पीते हैं, बाद में शराब हमें पीने लगती है, हम समय को नश्ट नहीं करते समय ही हमें नश्ट करता है हम आग को नहीं जलाते अगनी ही हमें जलाती है और त्रिश्णाएं यानि इच्छाएं कभी बूरी नहीं होती मनुष्य ही बूरा हो जाता है नमस्कार मित्रों कहते हैं हमारी जन्म भूमी तो सचमुच स्वर्ग से बढ़कर है जहां हर कोई जन्म लेने की कामना करता है और यह हमारा भाग्य है कि इस पुन्य भूमी में हमने जन्म प्राप्त किया है और इस पुन्य भूमी अपनी जन्म भूमी के ही अलग-अलग शित्रों के हम प्रति दिन दर्शन करते हैं आई आज आपको लिए चलते हैं उकते हुए सूरज की भूमी पर जिहां आपने सही पहचाना अरुनाचल प्रदीश जहां हर दिन उच्सव होता है और जहां की पहाडियां सुरम्यवादियां बर्बस ही सबको अपनी ओर आकरशित करती हैं आए चलते हैं अरुनाचल प्रदीश अरुनाचल प्रदीश एक खूपसूरत राज्य जिसे भारत का फिनलैंड भी कहा जाता है यहां बरफीली चोटिव के साथ खूपसूरत फूलों से महगते मैदान है भारत में सबसे पहले सुरियो दै यही होता है भारत की सबसे बड़ी मौनेस्ट्री टौांग मौनेस्ट्री भी अरुनाचल प्रदीश में स्थित है ट्वांग मोनेस्ट्री ये भारत का सबसे बड़ा बौद मठ है अरुनांचल प्रदेश में बसे इस ट्वांग मोनेस्ट्री को नौर्थ एश्ट का स्वरक कहा जाता है ट्वांग का अर्थ है The Blessing of Hearts माना जाता है कि पांचवे दलाई लामा के शिश्य मेराग लामा के घोडे ने इस जगे को खो जा था ये एक ऐसी जगे है जहां हम अध्यात्म की एक अलगी दुनिया में खो सकते हैं क्या आपको पता है दोस्तों अरुनाचल प्रदेश के लोगों का सोभाव बहुत ही हैलफुल और फ्रेंडली होता है वहीं पूरी दुनिया इनकी महमान नवाजी की प्रशंसा करती है दोस्तों यहां के बौदिस लोगों का मुख्य त्योहार है लूसर दोस्तों अरुनाचल प्रदेश के सबसे प्रमुक मंदिरों में से एक है गोल्डन पैंगोडा जो बरमीज वास्तुकला का एक उत्कृष्ट उधारण है वहीं इस राज्य में अध्यात्म की रौष्णी पहुचाने का कार्य ब्रह्मकुमारी संस्ता द्वारा कुशलता पूर्वक किया जा रहा है तो यह थे दोस्तों अरुनाचल राज्य से जुड़े कुछ अनूठे पहलू स्प्रीच्वल इंडिया में भारत के अलग-अलग खंडों के दर्शन करके सचमुच मन गदगद हो जाता है भारत वर्ष जिसे सारा संसार अपना आध्यात्मिक गुरु मानता है इसे पुना उसी श्रेष्ट पद पर पहुँचाने का सुन्दर और श्रेष्ट सेवाकार्य ब्रह्मा कुमारीज कर रही है पीस नियूज हाइलाइट्स में हम प्रती दिन देखते हैं कि किस प्रकार ये सेवाकार्य चल रहा है आए आज भी देखते हैं शिक्षा में मूल्यों के समावेश्टा कितनी एहम है इस विशय को लेकर महराश के लातुर सेवा केंद्र पर प्राइमरी स्कूल टीचर्स के लिए इसने मिलन का आयोजिन किया गया मानफता में आ रही भारे गिरावर ये संकेत दे रही है कि लोगों में मानवे और अध्यात्मिक मूल्यों का लगाता शरण हो रहा है अगर इसकी रोकताम करनी है तो हमें इसकी मूल इकाई पर कारे करना होगा मतलब बच्चों में प्राइमरी शिक्षा से ही मानवय और अध्यात्मिक मूल्यों का पौधर उपन करना होगा इसी का एक प्यास देखने को मिला महराश्र के लातूर सेवा केंदर पर जहां प्राइमरी टीचर्स को इस बात की गंबिरता समझाने के लिए इसने मिलन का आयोजन किया गया जिसमें लातूर सेवा केंदर प्रभार एपी के नंदा ने भविशे के भारत की सुन्दर संकल्पना करते हुए सभा में मौजूद सभी से बहुती सुन्दर आग्रें किया निवेदर करती हुँ जैसे आज हमारी बीच में अमदर भाई साब बैठे हुए हैं अगर इंट्रेस्ट दिखाएंगे तो मराट बड़ा में जागरती स्कूल कालेजों में ला सकते हैं और हूं महिने जा करके जिनका वैल्यू एजुक्रेशन पूस्ट बाए जिस सुश्म अभी फ्री हो गए तो यहां में अगर आप करेंगे तो विद्या क्षेत्र सच्वाश पवित्र क्षेत्र बन जाएगा महुंट अपुला खर्वाज आपने एक तरे क्रत्य कानी गेला पाईचे सहलीला बडितर केकानी जातों तो महुंट अपुला जरूँ जाओ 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 नजे खर्यां देना प्रसंदा अपलेला बगाईचे आसे सब्टी आपला सबला शोद कैसे चारबार कि मानाला शांत अधिए मुझे विश्वास है कि यादि में इस संसथा को जूड़ित नहीं रइंधी तो मैं भी प्रतीस्ता हवेशा की पीछे पर्ती धिती है अःसा मीं बजे ऎकि ताइक य।कि इसा संस्था का उठेशे मुल ये हैं समगतान चारी ट्रीतर हुथां आपको सई दिशाए तो यह समस्ता अभी मुझे अपने आध्यापन कारियों में पहुती उपयोग हुआ मद्यपदेश के राजगर में अमरत महुतसफ के अंतरकत किसानों के सम्मान में ग्राम खेर-खेडी में आयुजिन किया गया जिसका शुभारम राजगर जिला प्रभारीबी के मधु समेट कई उपसेवा केंद्रों की प्रभारीबी के बहनों ने दीप जला कर किया किसानों के लिए आयुजीतिस कारक्रम में चर्चा के लिए विशे रहा संसकार परिवर्तिन द्वारा सशक्त किसान और सम्रुद्धी खेती जिसकी अध्यक्षता करते हुए भीके मधू और भीके भागी लक्ष्मी ने अपने विचार व्यक्त किये जब हम अच्छे संसकारों को भी बार बार अपने अंदर लाते हैं और अच्छी आदतों को हम जीवन में अपने अंदर लेकर आते हैं तो भो भी हमारा एक मोटा संसकार बंता जादा है इसके पश्चात पूरे गाओं में जाग रुकता रहली भी निकाली गई जिसमें कई लोगों ने जुड़कर ग्राम वासियों को राज्योग द्वारा संसकार परिवरतन करनी के लिए जाग रुक किया मित्रों आइसबर्ग का केवल 10 प्रतिशत भाग पानी के बाहर होता है और शेश 90 परसेंट जो उसका भाग है वो पानी के अंदर होता है जीवन में भी हम जिस पे ज़्यादा फोकस करते हैं वो स्किल्स है, नौलेज है या फिर अन्य अपनी योग्यताओं को बढ़ाने पर हम ध्यान देते हैं लेकिन जो 90% portion है हमारी अंदर के विचार, हमारी attitude उस पर हम कितना कारिय करते हैं शिरवाद भी मैंने यहीं से की थी कि हमारी अंदर क्या है वही हमें शिखर पर ले जाता है हमारी अंदर के विचार, हमारा द्रिस्टिकोन कैसा है, सचमुच वही जीवन को निखारता है और वही हमें शिखर की ओर ले चलता है और यही सबरंग की मंगल कामना है अपना ख्याल रखिएगा, कल पुना आप सबसे मुलाकात होगी नमस्कार, ओम शैन्ति